Ginnee और बिटकॉइन के चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि देखिए, जो लोग किटन पालते हैं, उनके पास किटन है और आपकी किटन को ज़रा सा भी कोई भी infection हो गया है तो आप उसको घर में ही क्योर कर सकते हो। एक छोटी सी दवा है जो आपको मतलब लेके रखनी ही रखनी है और आप उसका कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको बस आपको थोड़ा सा डाइल्यूट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि देखिए, आपकी किटन है, ओके, किटन मेल हो या फीमेल हो, दोनों की बात कर रही हूँ मैं, या बेबी छोटा हो या बड़े हो, एडल्ट हो या फिर चाइल्ड हो, वो डजेंट मैटर। बट करना क्या है आपको, देखिए जब भी आपको लगे आपकी किटन के infection हो रहा है तो आपको सबसे पहले क्या करना है, मार्केट से ये लिक्विड जो बीटाडीन है ना, आपको ये ख़रीदना है। ये बहुत अच्छी दवा है। देखिए अभी का मैं आपको बता दूं कि मेरा जो बिटकॉइन है, मेल जो मेरा किटन है, मेल किटन, उनके ना नाक से यहाँ से एक पॉइंट जैसा कुछ हुआ था, उसके बाद वहाँ से खाल हट गई, वहाँ से बाल चले गए, वो चीज़ बढ़ गई, थोड़ा सा बढ़ गई वो। तो मैंने क्या किया, लिक्विड बीटाडीन लिया, उसको थोड़ा सा, जैसे इस बाउल में मैंने लिक्विड बीटाडीन ले रखा है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके इसको डाइल्यूट कर लिया है, क्योंकि ये बहुत, इसकी बहुत ज़्यादा हाई कंसंट्रेशन रहती है, तो आपको बिल्कुल ऐसे ही नहीं लगाना है। लेकर के थोड़ा सा कह सकते हैं चार से पाँच ड्रॉप ले लीजिए। अगर infection ज़्यादा है तो क्वांटिटी बढ़ा दें, ऐसे इतना लें कि वेस्ट ना हो और आपका ये काफ़ी दिन चले। तो ये मैं पहले तो बता दूं, ये मार्केट में एक सौ पंद्रह रुपये का है, लेकिन ये आपको हंड्रेड का मिल जाएगा। मुझे ये हंड्रेड रुपीज़ का मिला है। आ, और मैंने पता है ये दो ही दिन लगाया है और बिटकॉइन के मतलब जो हमारी किटन है उनके यहाँ पर बाल आ गए हैं, जहाँ से बाल गायब हो गए थे। स्किन निकल आई थी बहुत ज़्यादा, एकदम चिकनी चिकनी, और जितने भी बाल थे उड़ गए थे, बट फिर से उनके बाल उग रहे हैं वहाँ पर। मैंने सिर्फ और सिर्फ एक या दो दिन ही अभी बीटाडीन लगाया है, चार से चौथा दिन है आज मैं लगाऊंगी अभी इनके, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। अगर आपकी किसी भी किटन को कोई भी infection हो जाता है तो आप अच्छे से क्योर कर सकते हो। देखिए, जैसे फंगल infection हो गया, या हेयर्स उनके उड़ रहे हैं, या फिर कोई ऐसा रिंग वर्म जैसा गोल गोल चकते टाइप के बन रहे हैं, बहुत टाइप के इनके infection होते हैं। तो आपको क्या करना है, हफ्ते में एक बार आपको लिक्विड बीटाडीन लेना है, बड़े से बाउल में ले लीजिए। उसके बाद में उसको डाइल्यूट कर लें, उसमें पानी मिला लें। पानी मिलाने के बाद में कॉटन की सहायता से आप अपनी पूरी किटन को लिक्विड बीटाडीन से क्लीन करें। मतलब ज़्यादा ऐसा नहीं करना है कि बिल्कुल आप भिगा दें, नहीं, कॉटन भिगा करके, निचोड़ करके उसको पोछें। एक तरीके से आपको वो पूरी पोछनी है। उसके बाद में सूखी कॉटन से आप उसको क्लीन कर दें ताकि आपकी किटन उसको चाटे ना, कोई और चीज़ ना मतलब उसको कोई दिक्कत ना हो जाए। इस वजह से वो चाटने की तो उनकी ग्रूमिंग करने की तो आदत होती ही है। तो आपको क्या करना है, लगाने के बाद में पहले आप लगाएँगे कॉटन की सहायता से, उसके बाद में आप सूखी हुई कॉटन से उसको साथ ही साथ में क्लीन भी करेंगे ताकि आपकी किटन उसको चाटे ना। इससे क्या होगा धीरे धीरे आपकी किटन को कोई भी infection नहीं होगा, आपकी किटन सेफ़ रहेंगी, स्वस्थ रहेंगी और उनको कोई भी infection नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं आपको सामने आपको दिखा देती हूँ कैसे आपको लगाना है। ये देखिए, ये रहे हमारे बिटकॉइन और इनकी नाक के पास से यहाँ से बाल चले गए थे, लेकिन मैंने जब से इनके बीटाडीन लगाया है तब से इनके बाल आने लगे हैं और मैं डेली लगाती हूँ। अब इनके काफ़ी बाल आ गए हैं यहाँ पर, आपको मैं दिखा देती हूँ। देखिए, इनकी नाक के पास के यहाँ के बाल हट गए हैं, यहाँ के ये रहे। करना क्या है, लिक्विड बीटाडीन तो घुला हुआ रखा ही है, आपको भी ऐसे ही घोल के रख लेना है। और हाँ, उसको बंद रखें ताकि वो उड़े ना, उड़ जाता है अगर आप खुला रख देंगे तो बीटाडीन बिल्कुल सूख जाएगा। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। देखिए, मैंने कॉटन ले ली है क्योंकि इनकी बहुत छोटी सी जगह है, वहीं से बाल उड़े हैं, तो इतनी सी कॉटन इनके लिए सफिशियंट है। इसको भिगा लिया मैंने और इसके बाद देखिए ये इस तरीके से लगा के मैं इनके जहाँ से इनके बाल उड़ रहे हैं वहाँ पे मैं इसको अप्लाई कर देती हूँ। ये लगा लगवाते नहीं है बट ये अच्छी चीज़ है बहुत ज़्यादा। इनका infection बिल्कुल ठीक हो जाएगा। काफ़ी बाल आ चुके हैं इनके। ये देखिए, इस तरीके से आपको लगाना है। यहाँ पर मैंने ये लगा दिया। अब ये थोड़ी देर खेलेंगे, थोड़ी देर में ये गायब कर लेंगे इस चीज़ को, बट ठीक है। तो इस तरीके से आप इनके किसी भी जहाँ पर infection है उस तरीके से लगा लें। और इनकी क्लीनिंग कैसे करनी है आपको वो भी मैं दिखा देती हूँ। जैसे ये कॉटन है, इसको मैंने निचोड़ लिया है। ओके, बड़ी कॉटन लेंगे आप, मुझे अभी इसका काम नहीं है। उस तरी इनको आपको इस तरीके से क्लीन करना है खूब अच्छे से। उसके बाद में आपको सूखी कॉटन, जैसे ये रही, सूखी कॉटन लेने के बाद में आपको उसको क्लीन करना है। आपकी किटन थोड़ी सी पीली पीली हो जाएँगी, येलो हो जाएँगी बीटाडीन की वजह से, बट आपको डाइल्यूट, देखिए इस तरीके से आपको क्लीन करनी है पूरी इनकी बॉडी, ऐसे गीली कॉटन से पूरी बॉडी आपको इनकी क्लीन करनी है। उससे क्या होगा, कोई भी infection नहीं होता है अगर आप इनकी आ, ऐसे क्लीनिंग रेगुलर करते हैं तो।
If you like this video please like comment share and subscribe और आपको ऐसी बहुत सारी नॉलेज कह सकते हैं इंफॉर्मेशन वीडियोस मिलती रहेंगी। लाइक करिए सबसे पहले और सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.